नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया और एक वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Laxmikanth Indian Polity series चल रहा था दोस्तों, पार्ट टेन पॉलिटिकल डायनामिक्स में चैप्टर 79 फॉरेन पॉलिसी, इसका पार्ट थ्री वीडियो है दोस्तों। इससे हमारा Laxmikanth Indian Polity सीरीज पूरा खत्म हो जाएगा। चैप्टर वन से लेके 79 तक एक एक चैप्टर का एक एक टॉपिक एक्सप्लेनेशन आपको Laxmikanth Indian Polity सीरीज में हमारे चैनल में मिल जाएगा। तो दोस्तों आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहला Nuclear Doctrine of India. हम सबको पता है इंडिया एक मेजर न्यूक्लियर पावर है और इंडिया का अपना एक न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन भी है, बेसिकली एक न्यूक्लियर पॉलिसी है। न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन ये कहता है कि हमें कब कब हमारे न्यूक्लियर वेपन्स यूज़ करना चाहिए, किन किन कंडीशंस में यूज़ करना चाहिए, हमारी पॉलिसी क्या होना चाहिए, यह सब उसमें स्पष्ट लिखा है। अब देखो दोस्तों, इंडिया ने अपना न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन अडॉप्ट किया था दो हज़ार तीन में। अब हमारा न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन का सैलिएंट फीचर्स क्या क्या है, मेजर पॉइंट्स क्या क्या है, डिस्कस करते हैं। सबसे पहला building and maintaining a credible minimum deterrent. दोस्तों ये जो क्रेडिबल मिनिमम डिटरेंट वाला शब्द है ना, ये कई देशों का न्यूक्लियर पॉलिसी में हमें मिलेगा। इसका मतलब ये है दोस्तों, अगर किसी ने हमारे ऊपर न्यूक्लियर अटैक किया, हमारे पास उसको डिफेंड करने के लिए कैपेसिटी भी है और इसके बाद वापस अटैक करने के लिए, एक सेकेंड अटैक करने के लिए भी हमारे पास कैपेसिटी है। यह होता है क्रेडिबल मिनिमम डिटरेंट, जिस, जिसको हम मेंटेन करके रखेंगे। यह हमारे न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन का सबसे पहला पॉइंट है। दूसरा क्या है, ये post of no first use nuclear weapons. ये तो आपने सुना ही होगा दोस्तों, नो फर्स्ट यूज मतलब कभी भी किसी भी कंडीशन में हम पहला यूज नहीं करेंगे, ठीक है। न्यूक्लियर अटैक ऐसे ही हम किसी भी देश के साथ अगर वार हो गया तो हम पहला यूज नहीं करेंगे, अगर वो लोग करेंगे तभी हम वापस करेंगे। तीसरा क्या है, nuclear retaliation to a first strike will be massive and design to inflict unacceptable damage. ये तो दोस्तों एक मास डायलॉग है, मतलब अगर किसी ने हमारे ऊपर न्यूक्लियर अटैक किया भाई, तो हमारी एक क्रेडिबल मिनिमम डिटरेंट के ऊपर हम उसको सेकंड अटैक तो करेंगे करेंगे, मतलब वापस रिटेलिएट करेंगे। और वो जो अटैक है ना दोस्तों, इतना मासिव होगा and design to inflict unacceptable damage, जो हमारे ऊपर न्यूक्लियर अटैक किया वो लोग सोच भी नहीं सकेंगे हम कितना बड़ा डिस्ट्रक्शन उनके लिए करेंगे, ठीक है। चौथा क्या है, nuclear retaliatory attacks can only be authorised by civilian political leadership. देखो दोस्तों, हमारा इंडिया में एक न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी है जिसको हमारा प्राइम मिनिस्टर हेड करते हैं, ठीक है। जितने भी न्यूक्लियर रिटेलिएटरी अटैक्स होगा, मतलब अगर हमारे ऊपर किसी ने न्यूक्लियर अटैक किया उसका हम रिटेलिएशन करेंगे ना, उसको ऑथराइज करते हैं हमारे prime minister, nuclear command authority ऑथराइज करेगा, ठीक है। अब इसमें दो काउंसिल है दोस्तों, एक पॉलिटिकल एंड एग्जीक्यूटिव, इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब देखो पांच क्या है, non use of nuclear weapons against non nuclear weapon states. अगर कोई नॉन न्यूक्लियर स्टेट के साथ हमारा वार हो गया, ठीक है, मतलब किसी के पास अगर न्यूक्लियर कैपेसिटी नहीं है, न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है, अगर इनके साथ हम वार में हैं तो हम कभी उनके साथ न्यूक्लियर अटैक नहीं करेंगे। पर इसका एक क्लोज भी है, देखो सिक्स क्या लिखा है, in the event of a major attack against India और Indian forces anywhere by biological और chemical weapons, India will retain the option of retaliating with nuclear weapons. देखो दोस्तों, अगर कोई नॉन न्यूक्लियर वेपन स्टेट के साथ हमारा वार हो गया और वो अगर हमारी पॉलिसी ये कहता है हम उनके साथ तो न्यूक्लियर अटैक नहीं करेंगे, पर एक कंडीशन है, क्या है, अगर वो लोग कोई बायोलॉजिकल और केमिकल वेपन्स का इस्तेमाल किया तब हम उनके ऊपर न्यूक्लियर अटैक कर सकते हैं। ये हमारा न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन कहता है। अब देखो ये बायोलॉजिकल वेपन क्या होता है दोस्तों, आपने सुना होगा एंथ्रैक्स करके, एंथ्रैक्स करके काफी पहले, काफी सालों पहले एक वायरस अटैक हुआ था। तो ये एंथ्रैक्स बायोलॉजिकल मतलब वायरस बैक्टीरिया सब स्प्रेड करवाते हैं, ये बोलते हैं बायोलॉजिकल। बहुत ही गंदा एक तरीका होता है। दूसरा है केमिकल, मतलब कोई केमिकल्स का यूज किया, ठीक है, केमिकल्स मतलब कोई भी हो सकता है दोस्तों, जैसे कोई भी पॉइजनस गैस हो सकता है, ठीक है, पॉइजनस सब्सटेंसेस हो सकता है, जब केमिकल वेपन्स का इस्तेमाल करना इसको बोलते हैं। तो इस तरह के अटैक अगर हमारे ऊपर करेंगे तो हम चुप नहीं बैठेंगे, हम उसके ऊपर न्यूक्लियर अटैक भी कर सकता है। सातवां क्या है, a continuance of strict controls on export of nuclear and missile related materials. India का डॉक्ट्रिन ये कहता है दोस्तों, स्ट्रिक्ट कंट्रोल होना चाहिए in export of nuclear and missile related materials and technology, ठीक है। और क्या है, participation in fissile material cut off treaty negotiations. देखो दोस्तों, एक fissile material cut off treaty negotiations बहुत सालों से इंडिया सपोर्ट करते हुए आया है। फिसाइल मटेरियल का मतलब वो होता है दोस्तों, जो न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल्स यूज होता है ना, वो है fissile materials. For example weapon grade uranium है, यूरेनियम के बारे में आपको पता ही होगा, जिसके चलते ईरान के ऊपर सैंक्शंस वगैरह लगाए थे। तो दोस्तों fissile material cut off treaty negotiation में इंडिया पार्टिसिपेट करते हुए आया है। इंडिया का भी कहना यह है कि आप न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल्स है उसका प्रोडक्शन ही बंद करो तो ऑटोमेटिकली न्यूक्लियर वेपन ही खत्म हो जाएगा। And continued observance of moratorium on nuclear test. देखो न्यूक्लियर टेस्ट के ऊपर जितने भी मोरेटोरियम बना है उसको कंटिन्यू ऑब्जर्व करते रहो, मॉनिटर करते रहो और मेंटेन करते रहो। कहने का मतलब ये है दोस्तों, देखो 98 में इंडिया ने लेटेस्ट न्यूक्लियर टेस्ट किया था, 98 से लेके अभी 2021 हो गया, अब तक इंडिया ने कोई न्यूक्लियर टेस्ट नहीं किया था। मैं आपको एक एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, बोलता हूँ कि करीब 2003 में हो सकता है इंडो यूएस न्यूक्लियर डील हुआ था। तब यूएस ने इंडिया को बोला था आप लोग कोई ट्रीटी क्यों नहीं साइन कर लेते हैं कि आगे आप टेस्टिंग ही नहीं करेंगे। वैसे इससे पहले एक सीटीबीटी लाया था पावरफुल नेशंस ने, जिसने भी पावरफुल कंट्रीज थे उस टाइम पे, उन्होंने एक सीटीबीटी लाया था, कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी। उन लोगों का कहना यह था कि आप लोग कोई भी अभी टेस्ट नहीं करेंगे, न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेंगे, इंक्लूडिंग देम। कोई भी अभी से न्यूक्लियर टेस्टिंग नहीं करेंगे। ये कैसे हो सकता है दोस्तों? जितने भी पावरफुल नेशंस हैं वो सब अपने न्यूक्लियर टेस्ट हजारों करके बैठ गए, अपना आर्सेनल भर दिए और डेवलपिंग नेशंस को ये बोला कि आप लोग अभी कोई न्यूक्लियर टेस्टिंग ही नहीं करो। इंडिया ने कभी उसको साइन ही नहीं किया, अभी भी नहीं किया है, और इंडिया ने दो बार न्यूक्लियर टेस्ट भी कर। तो जब इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील हुआ था ना, तब यूएसए ने इंडिया को बोला था कि आप लोग कोई ट्रीटी तो साइन कर लो। इंडिया ने मना किया और इंडिया ने यह बोला कि हम एक वॉलंटरी मोरेटोरियम बनाया है। वॉलंटरली मतलब वो सेल्फ कंट्रोल्ड है, मतलब हम कोई न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेंगे, वो हमारा कहना है, ठीक है। इसके ऊपर हम कोई लीगली बाइंडिंग ट्रीटी नहीं साइन कर सकते, ठीक है, लीगली ना, हम सेल्फ मोरेटोरियम बनाया है कि हम लोग अभी टेस्टिंग नहीं करेंगे, ठीक है। पर अभी आगे क्या हो सकता है, कंडीशन कैसे कैसे होगा कोई बता नहीं सकता ना, इसलिए इंडिया इस तरह की लीगली बाइंडेड ट्रीटी में विश्वास नहीं किया। Continued commitment to the goal of a nuclear weapon free world through global, verifiable and non-discriminatory nuclear disarmament. देखो दोस्तों, वैसे इंडिया दो बार टेस्ट भी किया, इंडिया एक न्यूक्लियर पावर भी है, पूरे दुनिया को पता है, पर इंडिया अभी भी इसी में विश्वास करते हैं एक न्यूक्लियर वेपन फ्री वर्ल्ड हो, मतलब सारे देश इकट्ठा होके ये डिसाइड कर लो अपने जितने भी वेपन ग्रेड या मिलिट्री पर्पस के लिए जितने भी न्यूक्लियर वेपन्स है सबको खत्म कर दो और सिविलियन पर्पसेस के लिए यूज कर लो, पर सारे एक साथ रेडी होगा तब तो। अगला है दोस्तों न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी। पहले ही स्लाइड में मैंने आपको बोला था न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के बारे में आपको मैं एक्सप्लेन करके दूंगा। देखो दोस्तों, हमारी जो न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी है जिसको एनसीए बोलते हैं, इसमें दो पार्ट है, एक पॉलिटिकल काउंसिल है और एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल है। पॉलिटिकल काउंसिल चेयर करता है prime minister. It is a sole body which can authorise the use of nuclear weapons. तो जो फाइनल ऑथराइजेशन होगा न्यूक्लियर वेपन यूज करने का वो कौन लेगा? Prime minister. तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के पास पूरा पावर है न्यूक्लियर वेपन यूज करना है या नहीं करना है। अब एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, ये चेयर करता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। आप मुझे बताइए हमारा नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? To provides inputs for decision making by nuclear command authority and executes the directives given to it by the political council. वैसे दोस्तों एग्जीक्यूटिव काउंसिल भी पावरफुल है, पर पॉलिटिकल काउंसिल के नीचे जितने भी डिसीजन लेना है ना वो पॉलिटिकल काउंसिल लेगा, जिसको प्राइम मिनिस्टर चेयर करते हैं। अब वो एडवाइस करेंगे इनको, इसका एग्जीक्यूट करने का काम किसका है? एग्जीक्यूटिव काउंसिल का है। अब तीसरा है एक कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी है दोस्तों, reviews the progress in operationalising of India's nuclear doctrine. अपना न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन को रिव्यू करना, इसका प्रोग्रेस को मॉनिटर करना, ये सब किसका काम है? कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी भी है। CCS reviews the existing command and control structures, state of readiness, the targeting strategy for a retaliatory attack, operating procedures for various stages of alert and launch. देखो दोस्तों, जब भी ऐसे कोई प्रॉब्लम आ जाता है ना, तब एक कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी बैठता है, वो रिव्यू करता है सारे चीज को। वो बीच बीच में रिव्यू, टाइमली रिव्यू करते भी रहते हैं कि हमारी अभी एग्जिस्टिंग कमांड क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, हमारी स्टेट ऑफ रेडीनेस क्या है, मतलब कोई अटैक हमारे ऊपर हुआ तो हम कितने ऑपरेशनली रेडी है, एंड हमारी स्ट्रैटेजी क्या क्या होना चाहिए रिटेलिएटरी अटैक के ऊपर, ठीक है, हमारी ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स क्या क्या होना चाहिए, ये सब डिसाइड करता है कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, राइट। तो तीन हो गया ना, एक कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी हो गया, एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल हो गया और एक पॉलिटिकल काउंसिल हो गया। अब दोस्तों न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन के बारे में थोड़ा बहुत आपको पता चल गया। अब आता है connect Central Asia policy of India. Central Asia के साथ इंडिया का पॉलिसी क्या है, सेंट्रल एशिया के साथ क्या रिलेशन होना चाहिए, कैसे स्टैंड लेना है, ये सब। India launch the connect Central Asia policy in 2012। देखो 2012 से है connect Central Asia policy. Policy is aimed at strengthening and expanding of India's relation with Central Asian countries. तो बेसिकली सेंट्रल एशिया में जितने कंट्री है, कौन कौन सा, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, इन सब कंट्रीज के साथ इंडिया का रिलेशन कैसे होना चाहिए, ये सेंट्रल एशिया पॉलिसी कहता है। India connect Central Asia policy से broad based approach including political, security, economic and cultural connections. अब देखो इसमें मेजर पॉइंट्स देख लेते हैं हम। India will continue to build on strong political relations through the exchange of high level visits. आपको पता ही है हमारे प्रधानमंत्री जाते हैं, हमारे और भी मिनिस्टर्स जाते हैं, हमारे एम्बेसडर्स हैं, तो हाई लेवल मीटिंग्स होते रहते हैं हमारे बीच का रिलेशंस को और स्ट्रेंथन करने के लिए। India will strengthen its strategic and security cooperation. देखो दोस्तों इन सब कंट्रीज के बीच में, मतलब इंडिया और सेंट्रल एशियन कंट्रीज के बीच में जॉइंट मिलिट्री कोऑपरेशन होते हैं, जॉइंट मिलिट्री ट्रेनिंग्स होते हैं, तो वैसे भी हम रिलेशंस को बढ़ाते हैं। तीसरा क्या है, बहुत सारे ग्रुपिंग्स है, जैसे एससीओ, एससीओ क्या है, Shanghai cooperation organisation, Eurasian economic community. Eurasian economic community में कौन कौन सा है, यूरोप है, वेस्टर्न एशिया है, सेंट्रल एशिया है। तो ये सब जैसे जितने भी गैदरिंग्स है, ग्रुपिंग्स है, इसमें भी इंडिया कोऑपरेट करते हैं ताकि हमारे रिलेशंस अच्छा हो। हमेशा इंडिया की एक स्टैंड है कोऑपरेशन का, ठीक है, उसको मेंटेन करके रखने के लिए। And India has already proposed a comprehensive economic cooperation agreement to integrate its markets with the unifying Eurasian space. India ने केवल यूरेशियन से नहीं, कई सारे कंट्री के साथ इस तरह comprehensive economic cooperation agreement sign किया है, जिससे हमारी मार्केट्स को इंटीग्रेट करने का, ठीक है, एक ट्रेड पॉलिसी टाइप का बोल सकते हो आप, हमारी इकोनॉमी का डेवलपमेंट के लिए और साथ साथ उनका भी एक म्यूचुअल कोऑपरेशन एग्रीमेंट भी साइन किया। अगला क्या है दोस्तों, India looks to Central Asia as a long term partner in energy and natural resources. देखो दोस्तों, इंडिया जब भी कोई कंट्री के साथ या ग्रुप ऑफ कंट्री के साथ कोऑपरेशन की बात करते हो ना, वो म्यूचुअल कोऑपरेशन है। हमारे पास जो ज्यादा है वो उनको दे और उनके पास जो है जो हमारे पास नहीं है वो हमें भी दे। इस तरह एक म्यूचुअल कोऑपरेशन हो जाएगा और साथ साथ दोनों देश का भला हो जाएगा। आप देखो सेंट्रल एशिया में large cultivable tracts of land है, तो इंडिया उधर जाके प्रॉफिटेबल क्रॉप्स का कल्टीवेशन कर सकता है, ठीक है, तो इंडिया के लिए एक फायदा वाली बात होगी। Medical field is another area that offers huge potential for cooperation. तो इंडिया का जो मेडिकल फील्ड है वो काफी ऊपर है इन कंट्री से अगर कंपेयर करेंगे तो। हम उनका ये हेल्प कर सकता है कि extend cooperation by setting up civil hospitals, clinics वगैरह उधर लगा के हम उनका हेल्प कर सकते हैं। अब क्या है, इंडिया हायर एजुकेशन सिस्टम। देखो दोस्तों, इंडिया की higher education system world famous है। हम क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं और कम फीस लेते हैं। इंडिया इसके लिए भी रेडी है एक सेंट्रल एशियन यूनिवर्सिटी बिश्केक में सेटअप करने के लिए एंड It could come up as a centre of excellence to impart world class education. ठीक है, वर्ल्ड क्लास एजुकेशन हम प्रोवाइड कर सकते हैं एक यूनिवर्सिटी सेटअप करके। एरियाज कौन कौन सा, आईटी में, मैनेजमेंट में, फिलोसफी में, लैंग्वेजेस में। और क्या है, India is working on setting up a Central Asian e network with its hub in India. देखो एक सेंट्रल एशियन ई नेटवर्क बनाने का प्लान है जिसमें tele education, tele medicine connectivity, linking all the five Central Asian states. जितने भी ये फाइव सेंट्रल एशियन स्टेट्स है जो मैंने अभी पिछले स्लाइड में आपको बताया, इनके साथ कनेक्ट करके एक सेंट्रल एशियन ई नेटवर्क बनाने का, जिसमें हब इंडिया में होगा, हेडक्वार्टर जो है इंडिया में होगा। ठीक है, इसमें क्या होगा, टेली एजुकेशन मतलब ऑनलाइन एजुकेशन या टेलीफोन के थ्रू, टेली मेडिसिन कनेक्टिविटी, ठीक है, मतलब टेलीफोन से या ऑनलाइन जो प्रिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करेंगे डॉक्टर्स जो है, मतलब वर्चुअली होंगे, फिजिकली जाने की जरूरत नहीं है। अब क्या है, Indian companies can showcase India's capability in the construction sector and build class structures at competitive rates. देखो इंडियन कंपनीज, इंडिया में बहुत सारे कंस्ट्रक्शन कंपनीज है, वो उधर भी जाके, ठीक है, अपना कंस्ट्रक्शन सर्विसेज जो है प्रोवाइड कर सकता है। Central Asian countries specially Kazakhstan have almost limitless reserves of iron ore and coal as well as abundant cheap electricity. देखो दोस्तों इंडिया का फायदा कहां से होगा, कजाकिस्तान में limitless reserves of iron ore and coal है जिसकी सख्त जरूरत है पूरी दुनिया को, तो इंडिया इसका एक्सेस कर सकता है एंड चीप इलेक्ट्रिसिटी भी। India can help set up several medium size steel rolling mills producing its requirement of specific products. तो बेसिकली इंडिया का कहना यह है, उनका जगह चाहिए हमें, हम हमारे हम जितने भी काम सर्विसेज उनको दे सकते हैं हम दे देंगे, आपका कुछ एरिया चाहिए हमें, जगह चाहिए जहां बहुत सारे रिसोर्सेस हैं, हम आदमी भी भेजेंगे, सर्विसेज भी भेजेंगे, हमें बस निकालने का परमिशन दे दो, ठीक है। तो इन रिसोर्सेज का एक्सप्लोइटेशन हम कर सकते हैं, कुछ लैंड का हम कल्टीवेशन कर सकते हैं, बदले में हम क्या क्या ले सकते हैं, मेडिकल सर्विसेज ले सकते हैं, ठीक है, टेली मेडिसिन, टेली एजुकेशन दे सकते हैं हम, और हम यूनिवर्सिटी लगाने के लिए तैयार हैं, ठीक है। कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जितने सर्विसेज है वो भी हम देंगे। तो सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ इंडिया का एक पॉलिसी है कि एक म्यूचुअल कोऑपरेशन बना रहे हैं, राइट। अगला क्या है, as for land connectivity India has reactivated the international north south transport corridor. Land connectivity की बात किया जाए, देखो दोस्तों international north south transport corridor आपको मैं दिखा देता हूं। ये आपको इधर मुंबई दिख रहा है, इधर आपको सेंट पीटर्सबर्ग दिख रहा है रशिया में। तो इधर से इधर तक सेंट्रल एशियन कंट्री से होते हुए एक कॉरिडोर है, इसको रिएक्टिव, ये बहुत पुराना प्लान था, इसको इंडिया रिएक्टिवेट किया है। ये आने से दोनों को फायदा होगा क्योंकि लैंड कनेक्टिविटी होगा, ठीक है। वैसे जो स्टैंडर्ड रूट है आप देखो, अरेबियन सी से होते हुए, गल्फ ऑफ एडन से होते हुए, सुएज कनाल से होते हुए, मेडिटेरेनियन सी से होते हुए, स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर से होते हुए इस तरह जाते हैं। तो इस तरह एक कॉरिडोर बनने से काम ईजी हो जाएगा, है कि नहीं। अगला क्या है, absence of a viable banking infrastructure. देखो दोस्तों इंडियन बैंकिंग सेक्टर भी काफी अच्छा है। अगर India and Central Asian countries के बीच में जो ट्रेड है, इकोनॉमिक पॉलिसीज है, वो अच्छा हो जाएगा तो इंडिया का बैंकिंग सर्विसेज भी हम एक्सटेंड कर सकते हैं ना, जिससे फॉरेन एक्सचेंजेस, करेंसीज, ये सब का प्रॉब्लम्स भी दूर हो जाएगा। अगला क्या है, India and Central Asian nations will jointly work to improve air connectivity. देखो दोस्तों, कोई भी एक कंट्री, दो कंट्री के बीच में रिलेशंस अगर बढ़ाना है, दोनों के बीच में जो ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन है उसको भी हटाना होगा, कनेक्टिविटी अच्छा करना होगा, तो एयर कनेक्टिविटी में भी हम काम कर सकते हैं जिससे एयर कनेक्टिविटी बढ़ाना है, है कि नहीं। अब देखो, Central Asian countries could emerge as attractive holiday destinations for tourist, even for Indian film industry. देखो सेंट्रल एशियन कंट्रीज को भी फायदा होगा, वो एक अच्छा हॉलीडे डेस्टिनेशन भी है, ठीक है। तो इंडियन, इंडिया के साथ रिलेशंस अच्छा करने से, इंडिया के साथ एयर कनेक्टिविटी भी अच्छा करने से इंडियंस भी जाएंगे उधर, और हमारे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री जो है, जो दुनिया का सबसे बड़े इंडस्ट्रीज में के, में से एक है, they like to depict exotic foreign locales in its films. Basically Indian films में, बॉलीवुड मूवीज में या साउथ इंडियन मूवीज में आप देखो, ज़्यादातर शूटिंग जो है फॉरेन में होता है। तो सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ एयर कनेक्टिविटी से अच्छा होने से, हमारे रिलेशंस अच्छा होने से हम उधर भी जाके शूटिंग कर सकते हैं, उसे उनका भी इकोनॉमी बढ़ेगा, है कि नहीं। अब दोस्तों सेंट्रल एशियन पॉलिसी के बारे में तो डिस्कस हो गया, अब हम डिस्कस करेंगे Act East Policy of India के बारे में। वैसे Act East Policy के बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया है। 2014 में Modi government upgraded India's Look East policy. देखो दोस्तों, पहले लुक ईस्ट पॉलिसी था 92 में, तब के प्राइम मिनिस्टर पीवी नरसिम्हा राव जी ने लाया था लुक ईस्ट पॉलिसी, ठीक है। उनको 2014 में जब मोदी गवर्नमेंट आए, मोदी सरकार ने उसका नाम चेंज करके Act East Policy कर दिया। उनका कहना यह था अब हम ईस्ट की तरफ बस देखेंगे नहीं, कुछ करेंगे भी। अब Act East Policy का मेजर फीचर्स क्या क्या है देख लेते हैं। देखो दोस्तों, India's Act East Policy focuses on the extended neighbourhood in the Asia Pacific region. देखो दोस्तों, इंडिया की Act East Policy जो है ना, आपके सिनेरियो में बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली Act East Policy लाया था बस एक ट्रेड रिलेशंस, ठीक है, ट्रेडिंग करने के लिए, ट्रेडिंग रिलेशंस बढ़ाने के लिए, दूसरों की इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए, ठीक है। पर अभी जो इंडो पैसिफिक रीजन में एक डोमिनेंट पावर बन के आना, एक ग्रुपिंग से एक मेजर पावर बन के रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि चाइना का जो डोमिनेंस है एशियन रीजन में उसको कम करना है। हमें पता है चाइना का कैरेक्टर क्या है, चाइना क्या क्या काम करते हैं, साउथ चाइना सी में क्या करके रखा है, ठीक है। तो इस तरह ये कंट्री को एक डोमिनेंट पावर बन के आने में खतरा है बाकी सबको। तो इंडिया, जैसे ये इंडिया है, ये श्रीलंका है, ठीक है, इधर कहीं इंडोनेशिया आएगा, ठीक है, पपुआ न्यू गिनी आएगा, तो ये जो एरिया है इंडो पैसिफिक रीजन, यहाँ एक डोमिनेंट पावर, एक डोमिनेंट ग्रुप बन के आना हमारी जरूरत है। एक्चुअली ये जो इंडिया Act East Policy बन के आया था एक ट्रेड पॉलिसी, ठीक है, ट्रेडिंग रिलेशंस के लिए, पर अभी के हिसाब से ये it has gained political, strategic and cultural dimensions including establishment of institutional mechanisms for dialogue and cooperation. देखो अब हम ये जो Act East Policy के थ्रू बहुत हाई लेवल डायलॉग्स कंडक्ट कराते हैं, स्ट्रैटेजिक, मिलिट्री सब चीजें डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे इंडिया Act East Policy का जो इंपॉर्टेंस है ये बढ़ते हुए नजर आ रहा है। अगला क्या है, India upgraded its relations to strategic partnership with Indonesia, Vietnam, Malaysia etcetera. देखो दोस्तों, Act East policy के through India Indo Pacific region में एक डोमिनेंट पावर बनना चाहता है या इंडो पैसिफिक रीजन को एक स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट एरिया बनाना चाहता है आपस में ग्रुपिंग करके। इसके साथ साथ इंडिया एशिया पैसिफिक रीजन में भी अपना इंपैक्ट डालना चाहता है। बेसिकली इंडिया ये चाहता है कि एशिया पैसिफिक रीजन भी एक बड़ा एरिया होगा, इसको भी एक पावरफुल एरिया बनाओ, ठीक है। अब देखो, इसलिए India Indonesia, Vietnam, Malaysia, Japan, Korea, Australia, Singapore जैसे कंट्रीज के साथ भी स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप कर रहा है, इनसे जो रिलेशन है उसको अपग्रेड कर रहा है। फर्दर अपार्ट फ्रॉम आसियान, देखो इंडिया आसियान में मेंबर तो नहीं है पर एक ऑब्जर्वर है, ठीक है। इंडिया आसियान में मतलब association of South East Asian Nations में मेंबर नहीं है, क्योंकि इंडिया का जो ज्योग्राफिकल पोजीशन है वो साउथ ईस्ट नहीं बोल सकते, इसलिए इंडिया मेंबर नहीं बन पाया। पर इंडिया बहुत सारे हमारे जो एशिया पैसिफिक रीजन में जितने भी ग्रुपिंग्स है ना, सभी में इंडिया एक्टिवली एंगेज्ड है, क्योंकि इंडिया ये चाहता है कि एशिया पैसिफिक रीजन को इस तरह ग्रुपिंग करके आपस में कोऑपरेशन करके एक अच्छा फोर्स बनाना। कौन कौन सा है देखो, आसियान है, आसियान रीजनल फोरम है, ईस्ट एशिया समिट है, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation BIMSTEC जिसको बोलते हैं, एशिया कोऑपरेशन डायलॉग है, मेकोंग गंगा कोऑपरेशन है, इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन है। तो इस तरह की ग्रुपिंग्स है, इंडिया एक्टिवली एंगेज्ड है। Act East policy has placed emphasis on Indo-ASEAN cooperation in our domestic agenda on infrastructure, manufacturing, trade, skills, urban renewal, smart cities, Make in India, etc. etc. देखो दोस्तों, अब इंडिया की जितनी पॉलिसी बन रहा है ना, उस सभी में Act East पॉलिसी का एम्फेसिस है। मेरा कहने का मतलब ये है दोस्तों, देखो अगर एक्ट ईस्ट करना है मतलब ईस्ट की तरफ कुछ काम करना है, सबसे पहले कनेक्टिविटी बढ़ाना होगा। तो हम आजकल जितने भी काम कर रहे हैं ना दोस्तों, हम ये कोशिश में है कि नॉर्थ ईस्ट रीजन को अच्छा कनेक्टिविटी बनाना, मतलब नॉर्थ ईस्ट स्टेट है हमारा, जैसे हमारा सिस्टर स्टेट्स है। अब रिसेंटली एक दो साल के अंदर आप लोग अगर ध्यान दिया हो तो आपको ये पता चला होगा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में काफी सारे ब्रिजेस बन रहा है, कनेक्टिविटी के लिए बहुत कुछ कर रहा है गवर्नमेंट। क्यों? क्योंकि ईस्टर्न नेशंस के साथ हमारी कनेक्टिविटी जब अच्छा हो तब हम कुछ कर सकते हैं। आज ही एक नरेंद्र मोदी जी ने एक फाउंडेशन स्टोन ले किया, किसके लिए? धुबरी फुलबरी ब्रिज, जो आसाम और मेघालय को ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर से कनेक्ट करेगा। तो इस तरह बहुत सारे नेशनल हाईवेज भी उधर इनॉग्रेट हुआ है, बोगीबिल ब्रिज आपको पता होगा। तो इस तरह Act East पॉलिसी को अच्छी तरह इंप्लीमेंट करने के लिए हमारी जो जितने भी पॉलिसीज में ना Act East पॉलिसी का एम्फेसिस डाल रहे हैं हम। Objective of Act East policy is to promote economic cooperation, cultural ties and develop strategic relationship with countries in the Asia Pacific region through continuous engagement at bilateral, regional and multilateral levels, thereby providing enhanced connectivity to the states. देखो जैसे मैंने बताया अभी, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर है हम कितने एम्फेसिस दे रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि ईस्टर्न कंट्रीज के साथ हमें अगर कुछ करना भी है, ठीक है, केवल डायलॉग से या स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप से कुछ नहीं चलेगा, कनेक्टिविटी होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए इंडिया बहुत कुछ कर भी रहा है इसके। अगला क्या है, the north east of India has been a priority in our Act East policy. ये मैंने अभी अभी आपको बताया दोस्तों, north east area Act East policy के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। काफी सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट्स हम कर रहे हैं।
The interface between Northeast India, including the state of Arunachal Pradesh and the ASEAN region. Various plans at bilateral and regional levels include steady efforts to develop and strengthen connectivity to Northeast and ASEAN regions through trade, culture, people-to-people contacts. तो बेसिकली मैंने आपको जैसे बताया नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में कितना एम्फेसिस दे रहे हैं हमें धीरे धीरे नजर आ रहा है। ऑन द सिविलाइजेशन फ्रंट, देखो दोस्तों, कोई भी एक कंट्रीज के साथ या ग्रुप ऑफ कंट्री के साथ रिलेशन जब बनाते हैं ना, जो सिविलाइजेशन फ्रंट में भी कुछ करना जरूरी है, क्योंकि ईस्ट की तरफ आप देखोगे मैक्सिमम बुद्धिस्ट पॉपुलेशन है, तो गवर्नमेंट की कोशिश ये भी है बुद्धिस्ट एंड हिंदू लिंक्स बनाना, ठीक है। इसको एनर्जाइज करने के लिए, करने के लिए भी सरकार बहुत कुछ कर रहा है। On connectivity, special efforts are being made to develop a coherent strategy, particularly for linking ASEAN and Northeast India. Measures including building transport infrastructure, encouraging airlines to enhance connectivity. तो बेसिकली इधर सब कनेक्टिविटी की बात हो रही है दोस्तों। Act East Policy को अगर अच्छी तरह इंप्लीमेंट करना है तो कनेक्टिविटी एक मेजर पॉइंट है, ठीक है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को जहां बहुत हिली एरिया है उधर बहुत पैसे इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट एरिया है, क्योंकि हमारा जो कनेक्टिविटी है, अगर लैंड से कनेक्टिविटी देखा जाएगा तो वो पूरे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से ही होते हुए जाना है हमें। India's economic engagement with ASEAN has been stepped up. Region integration and implementation of projects are priorities. ASEAN India agreement, देखो और एक एग्रीमेंट है, ASEAN India agreement on trade in service and investment has entered into force. 1 जुलाई 2015 में एक ASEAN India agreement on trade in service भी लाया था, ठीक है। तो बेसिकली आपको समझ में आ रहा होगा Act East Policy में, पॉलिसी से हम क्या करना चाहते हैं, हमारे रिलेशंस कैसे भी करके ईस्टर्न कंट्रीज के साथ बहुत अच्छा बनाना चाह रहे हैं। वैसे भी इंडिया को एक बड़ा भाई की तरह मानते हैं सारे कंट्रीज, पर इंडिया की पॉलिसीज भी साथ साथ। अब दोस्तों finally on strategic issues, India increase convergence on security interest with key partners both in bilateral and multilateral format. अब दोस्तों trade relations, economic policies, mutual cooperation, ये सब तो ठीक है, पर इसके साथ साथ रीजन की सिक्योरिटी भी तो एक टॉप प्रायोरिटी है। इसके लिए भी इंडिया कई सारे bilateral agreements, bilateral talks, high level visits किए हैं, मल्टीलैटरल फॉर्मेट में भी किए। मल्टीलैटरल मतलब एक से ज़्यादा कंट्रीज के साथ एक ग्रुप बना के सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए बहुत कुछ किए हैं। Closer cooperation in combating terrorism, देखो कॉम्बैटिंग टेररिज्म हमारी फॉरेन पॉलिसी में एक इंपॉर्टेंट थिंग है। वैसे दोस्तों ईस्टर्न रीजन में वेस्टर्न रीजन से अगर कंपेयर करोगे तो टेररिज्म की इंपैक्ट थोड़ा कम है, फिर भी क्लोजर कोऑपरेशन हम करते हैं कंट्रीज के साथ टेररिज्म को हर तरीके से कॉम्बैट करने के लिए। And collaborating for peace and stability in the region, देखो हमारे ये जो ईस्टर्न रीजन है इधर पीस एंड स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए बहुत, करने के लिए भी हम बहुत कुछ कर रहे हैं। Promotion of maritime security based on international norms and laws are being pursued. अब ये किस लिए, देखो दोस्तों Act East Policy बोलने से बे ऑफ बंगाल जो है एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। बे ऑफ बंगाल आता है, अंडमान सी आता है, मलाका स्ट्रेट आता है, ये सब ईस्टर्न रीजन में आता है, है कि नहीं। तो इधर की मैरीटाइम सिक्योरिटी भी हमारे एक टॉप मोस्ट प्रायोरिटी होना चाहिए और इसके लिए भी international norms and laws are being pursued, ठीक है। इंटरनेशनल नॉर्म्स एंड लॉज लाएंगे, जैसे उनक्लोज है, United Nations law of sea जैसे, ठीक है। तो मैरीटाइम सिक्योरिटी भी एक प्रायोरिटी है, राइट।
तो दोस्तों इसे वीडियो में इधर बंद कर रहा हूँ। चैप्टर 79 का पार्ट 3 वीडियो था ये। इस वीडियो से M. Laxmikanth का Indian Polity वाला किताब 100% खत्म हो चुका है। 99.9% सिलेबस हर्षित सर ने कवर किए थे, केवल लास्ट के 3 वीडियो मैंने किए था। तो थैंक्स जो है आप हर्षित सर को बोल दीजिएगा। आप लोगों की सिविल सर्विसेज प्रिपरेशन के लिए M. Laxmikanth का Indian Polity वाला किताब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पूरे चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन चैनल में अवेलेबल है। तो दोस्तों आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स जो है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thanks for being a part, thank you for watching, bye bye.